हेलो दोस्तों, saad beckon चैनल में आपका स्वागत है। आज की हमारी वीडियो की टाइटल है Pride and Prejudice. दोस्तों ये एक नॉवेल है जिसको लिखा है Jane Austen ने। दोस्तों ये एक रोमांटिक नॉवेल है। ये नॉवेल तीन वॉल्यूम्स में लिखी गई है 1813 में। ये एक बेस्ट क्लासिकल वर्क है लिटरेचर का जो बहुत ही फेमस हुआ था। तो अब बात करते हैं इस कहानी के मेन कैरेक्टर्स की जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है समझना। सबसे पहले है mister Bennet and Mrs Bennet. दोस्तों mister Bennet head of the family होते हैं। ये एक बहुत अच्छे इंसान हैं और साधारण सी सैलरी में काम चलाते हैं। वहीं दूसरी तरफ मिसेस बेनेट जो मिस्टर बेनेट की वाइफ हैं, ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बेवकूफ़ औरत है जिसका बस एक ही सपना है कि अपनी बेटियों की शादी रईस आदमी से कराना। दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हमारा एलिजाबेथ बेनेट। एलिजाबेथ बेनेट दोस्तों नॉवेल की हीरोइन है। पूरी कहानी इनके आसपास घूमती है। एलिजाबेथ बहुत ही इंटेलिजेंट और अपनी बहनों में सबसे ज़्यादा सेंसिबल और समझदार है। एलिजाबेथ काफ़ी पढ़ी लिखी होती है और हाजिर जवाब भी। नेक्स्ट कैरेक्टर है दोस्तों हमारा जेन बेनेट। जेन बेनेट दोस्तों सबसे बड़ी और सबसे खूबसूरत है सारी बेनेट सिस्टर्स में। ये काफ़ी रिजर्व्ड और काफ़ी शांत स्वभाव की है अगर इसे एलिजाबेथ से कंपेयर करें तो। दोस्तों नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा लीडिया बेनेट। दोस्तों ये सबसे छोटी बेनेट सिस्टर है। ये बहुत ज़्यादा बातूनी, इमेच्योर और सेल्फिश किस्म की लड़की है। ये नॉवेल में जॉर्ज विकहम के साथ भाग जाती है। जॉर्ज विकहम के बारे में हम आगे बात करेंगे। नेक्स्ट कैरेक्टर है दोस्तों मैरी बेनेट। ये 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 बीच की बेनेट सिस्टर है दोस्तों, इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर नहीं है। और नेक्स्ट कैरेक्टर हमारा कैथरीन बेनेट। ये बहुत पढ़ाकू है दोस्तों। फोर्थ कैथरीन बेनेट दोस्तों फोर्थ बेनेट सिस्टर है। इसे दोस्तों सोल्जर्स फौजियों से काफ़ी लगाव रहता है। तो दोस्तों ये तो हो गई मिस्टर और मिसेस बेनेट की फैमिली की बात। मिस्टर मिसेस बेनेट की पांच डॉटर्स थी, यानी पांच बेटियां थी। अब आते हैं नेक्स्ट सेट ऑफ कैरेक्टर्स पे जो कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, फिट्स विलियम डार्सी। दोस्तों फिट्स विलियम डार्सी नॉवेल का हीरो है। दोस्तों डार्सी बहुत ही जेंटलमैन टाइप या आप सज्जन आदमी भी कह सकते हो, मगर दूसरी तरफ इसमें बहुत एटीट्यूड भी है अपनी पोजीशन को लेके। दोस्तों डार्सी बहुत ही अमीर आदमी है। ये मास्टर ऑफ पेम्बरली है, यानी उस जगह का मालिक, यानी पेम्बरली का मालिक, और कैथरीन डी बॉर्ग का भतीजा भी है। कैथरीन डी बॉर्ग के बारे में आगे बात करेंगे। दोस्तों नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा चार्ल्स बिंगली। दोस्तों बिंगली डार्सी का बहुत अच्छा दोस्त है। बिंगली भी डार्सी की तरह काफी अमीर है। बिंगली दोस्तों एक एस्टेट खरीदता है नेदरफील्ड्स में, जो कि काफी पास है बेनेट्स के घर से। बिंगली बहुत अच्छी आदत का आदमी है दोस्तों। ये डार्सी से अलग है। ये क्लास डिफरेंस या अमीर गरीब भेदभाव में यकीन नहीं रखता, वहीं डार्सी भेदभाव में यकीन रखता है। दोस्तों नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा मिस्टर कॉलिंस। दोस्तों कॉलिंस एक पादरी या क्लर्जीमैन भी आप इसे कह सकते हैं। कॉलिंस एक बहुत बड़ा बेवकूफ़ इंसान है जो मिस्टर बेनेट की जायदाद हड़पना चाहता है।
इसका दोस्तों कोई सोशल स्टेटस नहीं है। नेक्स्ट कैरेक्टर है दोस्तों हमारा जॉर्ज विकैम। दोस्तों विकैम सबसे ज़्यादा हैंडसम और चार्मिंग होता है। ये एक मिलिट्री ऑफिसर है, इसे पैसे से बहुत प्यार है। दोस्तों नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारा मिस्टर एंड मिसेस गार्डिनर। ये ये दोनों दोस्तों ये दोनों दोस्तों मिसेस बेनेट के भाई और उनकी वाइफ हैं। ये दोस्तों बहुत अच्छे केयरिंग नेचर के हैं और ये बेहतर पेरेंट्स भी हैं बेनेट से। ये दोनों बहुत सेंसिबल और हर चीज़ को सही तरह से करने की क्षमता रखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट कैरेक्टर हमारा शार्लोट लूकस। दोस्तों शार्लोट लूकस एलिजाबेथ की फ्रेंड है। ये एलिजाबेथ से छः साल बड़ी है। शार्लोट शादी के लिए प्यार हो हो ये ज़रूरी नहीं मानती। उसे लगता है कि एक अच्छे घर होना ज़रूरी है, जब भी वो कॉलिन से शादी कर लेती है। दोस्तों लास्ट कैरेक्टर है हमारा इस नॉवेल का लेडी कैथरीन डी बोर्ग। दोस्तों ये बहुत अमीर है, कॉलिंस इसके असिस्टेंट होते हैं। दोस्तों डार्सी इनका भतीजा है, इनको अपने क्लास बैकग्राउंड की बहुत फिक्र रहती है। जब भी दोस्तों नॉवेल में डार्सी के साथ एलिजाबेथ को पसंद नहीं करती कैथरीन डी बोर्ग। अब दोस्तों आते हैं हमारी वीडियो के मेन पार्ट पे, जो कि है वीडियो की समरी। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चलिए समरी अब स्टार्ट करते हैं हम इससे। दोस्तों नॉवेल स्टार्ट होती है एक लॉन्ग बॉर्न नाम के गांव से, जो कि इंग्लैंड में है। वहां पर एक अमीर आदमी यानी चार्ल्स बिंगले ने एक बहुत बड़ी जगह किराए पर ली है, जिससे गांव में काफ़ी हलचल मच जाती है, खास करके बेनेट परिवार के घर में। बेनेट्स के दोस्तों पांच बेटियां हैं। इनकी माँ बहुत डेस्परेट रहती है इन पांचों बेटियों की शादी कराने में। दोस्तों मिस्टर बेनेट बिंगले से मिलने जाते हैं। अब आखिरकार वो नए पड़ोसी हैं उनके दोस्तों। तो बेनेट फैमिली, चार्ल्स और डार्सी एक पार्टी में सब साथ होते हैं, यानी अब यहाँ पे पार्टी स्टार्ट हो रखी है, एक एक गेट टुगेदर है इन सब का, जिसमें बिंगले जेन के साथ डांस करते हैं और ज़्यादातर टाइम उसके साथ ही बिताते हैं, जबकि डार्सी को पार्टी कुछ खास पसंद नहीं आती और वो एलिजाबेथ के साथ डांस करने को भी मना कर देते हैं। अब मैंने आपको पहले ही बताया था कि डार्सी बहुत एटीट्यूड वाला बंदा है। दोस्तों अब आगे कुछ हफ्तों बाद जब ये सब काफ़ी पार्टीज अटेंड कर चुके होते हैं, दोस्तों डार्सी एलिजाबेथ की खूबसूरती और उसकी इंटेलिजेंस की तरफ आकर्षित हो जाता है। अब उसने उसे कुछ हफ्ते स्टडी तो किया ही है ऑब्वियसली। अब वही जेन की दोस्ती बिंगली के साथ काफ़ी अच्छी चल रही होती है, बल्कि वो बिंगली के घर भी जाती है उससे मिलने के लिए। अब वापस घर आते वक्त जेन काफ़ी तेज़ बारिश में भीग जाती है, जिसकी वजह से उसे कुछ दिन नेदरफील्ड में ही गुजारने पड़ते हैं, यानी बिंगली के घर में। अब अपनी बहन का ख्याल रखने के लिए एलिजाबेथ भी घर से निकलती है और वो कीचड़ में गिर जाती है, जिसकी वजह से उसके कपड़े गंदे हो जाते हैं। अब आगे दोस्तों एलिजाबेथ भी बिंगली के घर पहुंच गई है गंदे कपड़ों के साथ, जिसे देखकर मिस बिंगली, जो कि बिंगली की बहन है बहन है ये दोस्तों एलिजाबेथ को पसंद नहीं करती, क्योंकि वो एक मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आती है और आगे वो भी ज़्यादा एलिजाबेथ ये एलिजाबेथ से चिढ़ने लग, लगती है जब जब वो देखती है कि अब डार्सी भी एलिजाबेथ में इंटरेस्टेड है। अब आगे दोस्तों जब एलिजाबेथ और जेन घर वापस आती हैं बिंगली घर से, बिंगली के पास से, तो वहाँ मिस्टर कॉलिंस आए हुए हैं जो कि मिस्टर बेनेट का जायदाद के पीछे हैं और उसे बेनेट सिस्टर भी काफ़ी पसंद हैं। अब आगे कुछ ही देर बाद मिस्टर कॉलिंस एलिजाबेथ को प्रपोज करते हैं और, और एलिजाबेथ उन्हें मना कर देती है। अब आगे दोस्तों पास के ही शहर में एक विकैम नाम का मिलिट्री ऑफिसर की ड्यूटी लगती है। ये विकैम दोस्तों बेनेट सिस्टर के काफ़ी फ्रेंडली हो जाता है और एलिजाबेथ को डार्सी के खिलाफ भड़काता है, कहता है डार्सी ने मुझे चीट किया है और सारी जायदाद अपने नाम करा ली है। अब दोस्तों विंटर यानी ठंड शुरू होती है। बिंगली और डार्सी नेदरफील्ड से लंदन आ जाते हैं। इस बात से जेन बहुत परेशान रहती है। अब दोस्तों आगे एलिजाबेथ को एक बहुत बड़ी शॉक न्यूज़ मिलती है कि चार्लेट ने मिस्टर कॉलिन से एंगेजमेंट कर ली है। दोस्तों शार्लेट यहाँ एलिजाबेथ की दोस्त होती है। जब एलिजाबेथ उससे मिलने जाती है तो वो कहती है कि मैं बूढ़ी हो रही हूँ और मेरे पास पैसे की भी कमी रहती है। तो एलिजाबेथ अब कहती है कि मैं तुम दोनों से मिलने आती रहूंगी। वो उन दोनों को एक्सेप्ट कर लेती है। अब आगे दोस्तों ठंड का टाइम आगे बढ़ता है तो कहानी में अब जेन लंदन जाती है अपने दोस्तों से मिलने, ये सोचकर कि वहाँ बिंगले से भी मिल लूंगी। अब वहाँ दोस्तों वो मिस्टर बिंगले से तो नहीं मिलती पर मिस बिंगले से मिलती है जो उसे खरी खोटी सुनाने लग जाती हैं। अब ऑब्वियसली मिस अब अब ऑब्वियसली मिस बिंगली जेन बेनेट को पसंद नहीं करती मिस्टर बिंगली के लिए। अब आगे दोस्त दोस्तों ठंड खत्म होकर वसंत का मौसम आ जाता है। अब आगे एलिजाबेथ शार्लेट से मिलने जाती है जो अब लेडी कैथरीन के घर के पास रह रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि कॉलिंस कैथरीन का असिस्टेंट है। अब आगे दोस्तों डार्सी एलिजाबेथ से मिलता है और उसे अपनी आंट कैथरीन डिबोर्स से भी मिलवाता है। आगे दोस्तों एक दिन डार्सी एलिजाबेथ को प्रपोज कर देता है मगर एलिजाबेथ उसे भी मना कर देती है। एलिजाबेथ डार्सी से कहती है कि तुम बहुत बुरे और घमंडी इंसान हो, तुमने जेन को बिंगली से अलग कर दिया और विकैम को भी जायदाद से अलग कर दिया। अब ये सुनकर डार्सी वहां से चला जाता है और एलिजाबेथ के लिए एक लेटर छोड़ जाता है जिसमें वो कहता है कि मैंने बिंगली और जेन को इसलिए अलग किया क्योंकि मुझे लगा उनका प्यार सच्चा नहीं है, और रही बात विकैम की तो वो एक बहुत बड़ा झूठा है। हम दोनों की झगड़े की वजह थी कि वो मेरी बहन यानी जॉर्जिना डार्सी के साथ भागना चाहता था। अब आगे दोस्तों इस लेटर के बाद एलिजाबेथ अपने विचार और फीलिंग्स को एक बार और सोचती है कि मैंने ये सही किया या गलत। अब आगे दोस्तों विकैम शहर छोड़कर जा रहा होता है और इस बात से बेनेट सिस्टर बहुत दुखी हैं। इतने में लीडिया बेनेट जो सबसे छोटी बहन है वो परमिशन लेके गर्मी का मौसम में एक रिटायर्ड कर्नल के साथ ब्राइटन नाम की जगह में रहने चली जाती है। दोस्तों हैरत की बात है तो हैरत की बात तो यह है कि विकैम भी वहीं पहुंचा हुआ है।
अब दोस्तों गर्मी का मौसम आ गया है और एलिजाबेथ अपने रिश्तेदार गार्डनर्स के साथ रहने जाती है। वो नॉर्थ में जाती है और आखिरकार पेम्बरली पहुंचती है। पेम्बरली दोस्तों डार्सी की ही जगह है। अब डार्सी उससे मिलता है तो वो तो वो भी बहुत अच्छे से उससे उसका वेलकम करता है और यही नहीं दोस्तों, वो गार्डनर्स को भी अपनी जगह में वेलकम करता है। अब आगे दोस्तों एलिजाबेथ के लिए एक लेटर आता है कि लीडिया विकैम के साथ भाग गई है और वो दोनों कहीं नहीं मिल रहे हैं। अब आगे दोस्तों अपने घर की बदनामी के डर से एलिजाबेथ घर वापस आ जाती है। अब आगे दोस्तों गार्डनर और मिस्टर बेनेट दोनों हर जगह लीडिया और विकैम को ढूंढते हैं पर वो कहीं नहीं मिलती। इसी बीच मिस्टर बेनेट घर वापस आ जाते हैं। अब आगे एक लेटर आता है मिस्टर गार्डनर की तरफ से, उसमें लिखा होता है कि लीडिया और विकैम दोनों मिल गए हैं और विकैम उससे शादी करने को तैयार है पर कुछ पैसे देने होंगे। अब दोस्तों बेनेट इस शर्त को मान लेते हैं और सोचते हैं कि गार्डनर ने विकैम को पैसे दे दिए, मगर एलिजाबेथ जानती होती है कि दोस्तों ये पैसे डार्सी ने दिए हैं, गार्डनर ने नहीं। अब आगे दोस्तों बिंगले वापस नेदरफील्ड आता है लंदन से। डार्सी भी उसके साथ रहने आता है और वो बेनेट्स के घर भी जाता है, मगर एलिजाबेथ से किए गए प्रपोज की बात वो शेयर नहीं करता किसी से भी। अब आगे दोस्तों बिंगले अपने सूट प्रेस करता होता है और जेन को प्रपोज कर देता है। इससे सब खुश हो जाते हैं और बेनेट परिवार खुशी मनाता है। अब आगे वहाँ दोस्तों लेडी कैथरीन डिबोर्ग भी आती हैं। वो एलिजाबेथ को ज़्यादा भाव नहीं देती क्योंकि वो समझती हैं कि एलिजाबेथ डार्सी के लायक नहीं है। मगर दोस्तों कैथरीन जानती होती है कि डार्सी एलिजाबेथ को पसंद करता है। जब भी वो कहती हैं कि, कि तुम डार्सी को खुद मना कर दो, पर एलिजाबेथ उनकी बात नहीं मानती और कहती है मैं अपनी खुशी के खिलाफ नहीं जाऊंगी और ना ही मैंने डार्सी से कोई सगाई की है, तो मैं बात आपकी नहीं मान सकती और ना ही मैं आपकी सुनूंगी। अब अंत में दोस्तों नॉवेल की डार्सी और एलिजाबेथ बाहर टहल रहे होते हैं और डार्सी कहता है कि मेरी फीलिंग्स अभी भी तुम्हारे लिए वही हैं, यानी सेम है। डार्सी की इसी बात से प्रभावित होकर वो डार्सी को हाँ बोल देती है और वो दोनों ही शादी कर लेते हैं, जैसे कि चार्ल्स बिंगले और जेन बेनेट अपनी शादी कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इस नॉवेल का अंत हो जाता है। आई होप आपको नॉवेल पसंद आई होगी और समझ में आई होगी। Thank you for watching.